जेश्या राम मेरे परम प्रेश्वी भाई बैनों का आपके अपने परिवार हिंडू रिस्वल चैनल में पुना स्वागत है और होली कोट्सों की बहुत पहुत शुपकामना है प्रभू की किरपास से जीवन में खुसियों का हर रंग जो है भर जाए आज हम होली कास्टर के की बात है होली कास्ट तक जो है इस बार तीट आहसरो करको करके नो मार्ट दो हजार वीश तक यह जो पीरियड एई मैंना जाएगा किए सजक्वार करके और पूर्मा परियंत यह माना जाता है कि जो है यह नहीं करना चाहिए वह नहीं करना जाए ऐसा गडबढ़ हो जाएगा तो इसमें घबडाने की बात नहीं है हलाकि जिन बच्चियों का विवाः हो जाता है उनको 15 दिन तक किसी भी मूरद्पी आवय्शकता नहीं होती है सस्राल जाने के लिए हाँ उनको सस्राल से वापस माय क्या आना है तो ह्लोकास्टर के अंदर आना उचित रहेगा अत्वा उनको सस्राल जाना है मार्च 2020 के पहले जाना उचित रहेगा किसी भी कारण से वह बाद में जाएंगी अत्वा उनका भी टिकट नहीं हो पाया है तो उनको एक थोटा सा नियम है कि प्रस्थान कर देना चाहिए प्रस्थान मतलब क्या होता है कि जिस रास्ते पर हमें जाना है अपने घर के बाहर कहीं भी किसी के भी घर में एक अपना जो कपड़ा पहनते हों वो कपड़ा अत्वा चार लोग है जाने वाले दो लोग जाने वाले हैं तो दोनों लोगों का एक एक सेट कपड़ा पैक करके वहां पर भिजवा दीजिए जहां पर जिस घर में अत्वा जि अपना ट्रेन बस फ्लाइट पकड़ करके आगे जाना हो और भी अच्छा रहेगा अपने आचार प्रोहिच से जो है दिशासुलित देखर देखर के भी आप यात्रा कर सकते हैं हलाकि कई लोग घबडवा रहे हैं कि इसमें केवल अंतिम संसकार के लिए तो हर आदमी विबस होता है इसके बार के बाकी संसकार नहीं करना चाहिए पर शास्त्रों में ऐसा बिलकुल नहीं आया है आप पंचांग उठा करके देखे रिशी के इस पंचांग नहीं शापा पं उसकार से आप कर सकते हां तक आप्ति तक कुलति वी बिवाह दिया गया है तो इसले हैं घबड़ने वाली बात नहीं समझने वाली बात है और करने वाली और बी क्या विशेश बात हूँ जैसा कि आप सभी जानते होंगे क्यों होली ट्रॉली च और होली जलने वाले दिन तक प्रहलाद जी को उसके पिता हिरन कश्चप कितना परेशान किया था कि परमात्मा कहीं नहीं मैं ही इस्वर हूँ मेरे ही पुजा करो और उस इस्वर को मत मानो लेकर उनकी अपने प्रभू में इतनी निष्ठा थी कि उनको अलग अलग दिन अलग अलग तरीकों से उनको प्रतार ना दिया उनको परेशान किया फिर भी वह इतना चोटा बच्चा बिल्कुल डिगा नहीं अपने इश्वर पर जो है क्योंकि और उसका कारण क्या था कि ज आशी बातें सबन करनी चाहिए महीं से हमारे बच्चे का निर्मान हो जाता है वह जो भक्ति उनके गर्व से उनको प्राप्त हो गई थी उसी भक्ति में लीन थे भगवान पर अटूट भरोसा था जिसके कारण जो है जब जलते हुए खंबे से भी बाना तो नन्ना सा बच और उनके लिए श्रीखंड जैसा ठंडा बन गया भगवान प्रड़ेक्ट हो गए और जैजेसे अराम उनके पिताजी का उन्होंने उठार किया तो यहां हमें सिक्षा मिलती है कि जिस भगवान के प्रत हमारी आस्ता है विश्वास है उन पे हम आटूट विश्वास है पर अपनी पवित्र भावनाओं को सही जगा केंड़ित कीजिए तभी हमारा परम कल्यान होगा तो यह जो है आट दिनों तक हमें भक्ति को बढ़ाने वाला है जो भी आपका अब्रत है उत्वास से पूरी तरह से मनाएं और जिन जिन मोरत और मोर्तों में भी आप सारे कारे कर सकते हैं बिल्कुल घवडाने की डरने की कोई आशकता नहीं है बलकि समझ करके भगवान की और निश्ठा हो करके इंदों में की प्रभू जैसे प्रहलात के अंदर आपने भक्ति को जगाया और इतने बच्चे को भी जो समझाया उसको दर्शन दिया उसको गले लगा इसी हो जाएंगे इन भावनाओं के साथ आप विशेश अनुष्ठान पोजनेट्याद भी कर सकते हैं इन बीच में जो गुरू जिसे आपको मंत्र मिला है अत्वा जिन मंत्रों का नित्जाब करते हैं जिनका पाट करते हैं और विश्चित हो जाएगा होली का के राक्तिरी में तो और भी करना चाहिए उसका वीडियो में अलग से बनाओंगा होली की दिन हम क्या करें कैसे करें और क्या ना करें तो इससे समझें जो भी प्रस्म होगा आप कमेंट्स कीजेगा मैं बताने का पूरा प्रत्न करूंगा फिर मिलूँगा एक नहीं जानकारी के साथ में जै जैसे अराल